देश में नकसलवात को उखार फेकनी के लिए मोधी सरकार ने दो साल का टागेट टै किया। में दो नकसल प्रभावित जिले हैं मंडिला और बाला खाट दोनों जिलों में सिर्फ यही तीन नकसली बचे हैं। लेकिन तमाम सुरक्षबलों की तैनाती और सर्च ऑपरेशन के बावजूर जब यह तीनों नकसली पकड़ में नहीं आए तो मध्यप्रदेश पुलिस ने केंदर सरकार से और मदद की दिमांड की। मध्यप्रदेश पुलिस ने अब केंदर से CRPF की तीन बटालियन समेथ साड़े साथ हजार आंत्रिक पुलिस फोर्स की मांग कर दी हैं। जिस पर करीब सत्तर करोड रुपे का खर्चाएगा। जबकि इन तीन नक्सलियों को पकड़ने के लिए मध्यप्रदेश पुलिस ने दोनों नक्सल प्रभावित जिलों में पहले से ही इतनी फोर्स तैनात कर रखी है। भालागाट एक सीमावरती जिला है। इससे लगा हुआ महारास्ट्र और चटिस गण है। दोनों ही जगहों पे बहुत तेजी से नक्सलियों के विरुद्ध आपरेशन्स किये गए हैं। बड़ी संख्या में पहली बार इस वर्ष नक्सलाइट्स मारे गए हैं। पुलिस का दावा है राजे से नक्सलाइट का लगभग सफाया हो चुका है। लेकिन नक्सली गतिविद्यों पर लगाम लगाय रखने के लिए लगतार सुरक्षबलों की तैनाती जरूरी है। क्योंकि मध्यप्रदेश के नक्सल प्रभावत जिलों की सीमाई दूसरे राज्यों की नक्सल प्रभावत इलाकों से लगी गी। उनमें से दो को 20 साल में एक बार भी नहीं पकड़ा जा सका। क्योंकि इलाके में अपने नेटवर्क के चलते दबश से पहले ही ये फरार हो जाते हैं।